नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. कल हमने खबर चलाई थी कि कैसे राजगीर के बिहार पुलिस एकेडमी में जो नौ प्रशिक्षित दरोगा हैं, पंद्रह सौ इक्यासी में से तीन सौ सतासी अपने एग्ज़ाम में फेल हो गए और पदस्थापना भी हो गई। आपको बताएं कि बहुत सारे दरोगा, तीन चार दरोगा जो पास हुए हैं, जो फील्ड में पदस्थापित है, उनके द्वारा फ़ोन किया गया और स्थितियां स्पष्ट की गई। उनका कहना है कि ऐसी बातें नहीं है कि तीन सौ सतासी एकदम से फेल हो गया परीक्षा में, बल्कि उसके लिए दूसरे कारण जिम्मेवार थे और उसके कारण वो पास नहीं कर पाए। उन्होंने बताया है कि सबसे पहले तेईस सौ नंबर का जो एग्ज़ाम हुआ, जिसमें तीन लोगों के बारे में ये कहा जा रहा है कि उन्हें शून्य नंबर मिला, जीरो नंबर मिला, तो उसके बारे में कहना है कि तीन लोग वैसे हैं जिन्होंने पूरे एग्ज़ाम में भाग नहीं लिया, मातृत्व अवकाश में थे या कुछ ऐसा उनके साथ विपदा आ गई थी जिसके कारण वो एकेडमी से छुट्टी में चल रहे थे और ऐसे में एग्ज़ाम हुआ और उनके आ, अंकों के आगे शून्य बैठा दिया गया। वही डायरेक्टर असेसमेंट में आ, दस लोगों को शून्य नंबर आया है, उसके बारे में भी कहा गया जा रहा है कि ये लोग डायरेक्टर असेसमेंट के जो इंटरव्यू होता है, जिसमें डायरेक्टर साहब पाँच सात मिनट के लिए हर एक कैंडिडेट से वन टू वन होते हैं, उसके दौरान ये अनुपस्थित थे, नहीं आ पाए थे, जिसके कारण इन्हें फेल घोषित किया गया, शून्य नंबर दिया गया। और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनमें कुछ कमियां थी और डायरेक्टर को ये लगा कि इन कमियों को ठीक करने की ज़रूरत है, आत्मविश्वास की इन्हें ज़रूरत है, इसलिए उन्हें कम नंबर दिया गया ताकि वो अगले एग्ज़ाम में आके इसको क्लियर कर सकें। और जो गलतियां हुई हैं, जो डायरेक्टर असेसमेंट में जो डायरेक्टर सर के द्वारा उन्हें बताया गया कि आप में किन किन चीज़ों की कमी है और किसे दुरुस्त करना है, वो उन्हें मौका मिलेगा कि बाद में वो जाकर जो है उसे अपना क्लियर कर ले। इसके अलावा छियासठ कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्हों जो कि बाह्य परीक्षा जो है, जैसे कि रनिंग हुआ, ड्रिल हुआ, रूट मार्च हुआ, इसमें फेल किए हैं। तो इसमें इनका कहना है कि छियासठ कैंडिडेट जो हैं वो अलग-अलग समय में परीक्षा के दौरान अनुपस्थित रहे, क्योंकि कोरोना का समय चल रहा था पूरे देश में। आ, बहुत सारों के साथ ऐसा हुआ था कि वो या तो पीड़ित हो गए थे या छुट्टी में गए तो नहीं आ पाए थे, या उनके घर वाले पीड़ित थे, या कितनों का निधन हो गया, जिसके कारण वो परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए। क्योंकि जो फिजिकल परीक्षा है वो दरोगा कैंडिडेट, जो पास कैंडिडेट है उसके लिए काफ़ी कॉमन होता है। एक तो है कि वो सोलह सौ मीटर का दौड़ दौड़ के आते हैं, पास करके आते हैं, तो उनकी पकड़ उसमें बनी रहती है और फिर ट्रेनिंग के दौरान लगभग एक साल ये काम रो, रोज़ करते हैं, तो इसमें फेल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, क्योंकि इनमें उनको महारत हासिल हो गई रहती है। इसके अलावा आप बताएं कि इनके द्वारा ये कहा गया कि कंप्यूटर में भी कुछ छात्र छात्राएं जो हैं, जो प्रशिक्षु जो थे वो फेल किए थे। तो उनका ये उसमें कहना है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट आए जिन्होंने पहली बार कंप्यूटर को हैंडल करना वहाँ पर शुरू किया, यानी कि ऐसे परिवेश में पढ़े लिखे थे जिसके लिए उनको उन, आ, उनके पास जो कंप्यूटर जो है वो एक नई बात थी। बावजूद इसके उन्होंने कुछ ही नंबर से वो फेल किए। और इसके अलावा जो उनका कहना है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं, लगभग अस्सी परसेंट ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने अस्सी प्रतिशत नंबर प्राप्त किया है। फिर से लगभग सौ ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने सौ अंक के आसपास जो है वो प्राप्त किया है, बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। तो इसके अलावा उनका ये भी कहना है कि कोई सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता है पासिंग का कि आप जो हैं हर एक इंटरनल एग्जाम पास कर गए और बाकी को नहीं दिया गया। मीन्स कहने का मतलब हर एक बिंदुओं पर उनका स्पष्ट किया गया कि खबरें जो हैं वो पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो पाई कि कारण क्या थे। कोरोना का समय था, कोरोना के दौरान इनकी ट्रेनिंग पूरी हुई और पासिंग आउट परेड पूरा किया गया। एक बहुत बड़ा चैलेंज था क्योंकि 1600 के आसपास प्रशिक्षु दरोगा थे, बहुत बड़ी टीम होती है जो उनको प्रशिक्षण देती है और इन सब के बीच में कोरोना का प्रसार ना हो और उस हिसाब से ट्रेनिंग कर देना। और इसके साथ ही साथ बहुत सारे कैंडिडेट के साथ अपने पारिवारिक समस्या थी, बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट के साथ उनकी अपनी समस्या थी, जिसके कारण वो सभी परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए और इसके कारण उन्हें फेल घोषित किया गया है। लेकिन इसके लिए सप्लीमेंट्री एग्जाम लिया जाएगा, दो बार मौका दिया जाएगा। और जो कैंडिडेट जिन्होंने फ़ोन किया उनका कहना है कि हमारे साथी जो हैं परीक्षा में शामिल होंगे तो आराम से उसे पास कर लेंगे, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि ये अंक जो उन्हें आए हैं परीक्षा में शामिल नहीं होने के कारण उन्हें जीरो अंक आए हैं। ऐसा नहीं है कि परीक्षा में शामिल होकर वो शून्य अंक प्राप्त किए हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि सारे लोग, हम लोग पूरे लोग जो हैं वो अपने इंटरनल एग्जाम को पास कर जाएंगे। बहुत बड़ी संख्या में लगभग बारह सौ के आसपास कैंडिडेट हम लोग पास भी कर चुके हैं। कुछ हैं जिन जो अपने निजी कारणों से एग्जाम में शामिल नहीं हुए थे, जिसके कारण वो फेल कर गए। तो ये स्पष्टीकरण दिया गया है जो पास दरोगा हैं उनके द्वारा। और उनके द्वारा ये भी कहा गया कि खबरें चलने के बाद जो लोग जो हैं उन्हें शक की निगाह से देखना शुरू कर दिए कि आखिर ये कैसे हैं प्रशिक्षु जो कि पास नहीं कर पा रहे हैं एग्जाम। तो उन्होंने स्थितियां स्पष्ट की है और इसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया है कि बिहार में जो पंचायत का भी चुनाव चल रहा है उसमें हम लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं और यही कारण है कि पूरे बिहार में पंचायत का इलेक्शन जो है काफ़ी शांतिपूर्वक भी चल रहा है। तो स्पष्टीकरण दिया गया है और काफ़ी सटीक स्पष्टीकरण है और आशा करते हैं कि जो भी कैंडिडेट पास नहीं कर पाए हैं दोबारा जब उनका सप्लीमेंट्री एग्जाम होगा वो अच्छे से पास कर लेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।